कल मेरे बेटे ने अपने पापा को मार्क शीट दिखाई जिसमें उसे मैट्स के पेपर में सो में से नभे नंबर मिले थे उसके पापा ने देखा और उसे पीठने लग गए और बोले तुम इतने जमजदार कैसे हो गए तुन नो में से नभे नंबर बना लेते हो वाउ तुमने जीरो बढ़ा दी आगे है निकम्मे कमीने मुझे बेशकू बनाता है मेरा बेटा रोने लग गया और हाथ जोड़कर कह रहा था पापा मैंने जीरो नहीं बढ़ाया लेकिन उसके पापा सुदने के मूड में ही नहीं थे और बेटे को बहुत मारने लगे जबकि मेरा बेटा सच बोल रहा था उसने जीरो नहीं बढ़ाया था बलकि नो बढ़ाया था दोस्तों आज के जमाने में सिर्फ बिजली विभाग ही ऐसा है जो कस्टमर को शुद माल बेच रहा है अगर विश्वास ना हो तो हाथ लगा कर देख ले शुद्धता का एसास आपको तुरंथ हो जाएगा डॉक्टर जब तुम कनाव में होते हो तो क्या करते हो मरीज जी मंदिर चला जाता हूँ डॉक्टर बहुत बढ़िया ध्यान वियान लगाते हो वहाँ पे मरीज जी नहीं लोगों के जूते चपल मिक्स कर देता हूँ फिर उन लोगों को देखता रहता हूँ उनको तनाव में देखकर मेरा तनाव दूर हो जाता है वाइफ और हजबन दुकान से निकले तो एक फकीर ने कहा ए हुस्न की मलिका अंधे को पांच रुपे दे हजबन ने वाइफ की तरफ देखा और बोला दे दे वाके में अंधा है हजबन एक पपी ले लू वाइफ नहीं बेटा सोते सोते ये सब सुन रहा था और उठकर बोला पापा मेरी पपी ले लो एक साइकल ही ला देना एक बुजूर्ग ने सुनने की नई मशीन लगवाई नई मशीन बहुत छोटी थी और आसानी से दिखती भी नहीं थी एक हफ़ते बाद वे फिर डॉक्टर के पास पहुँचा डॉक्टर कैसी चल रही है अब नहीं मशीन बुजूर्ग बहुत बढ़िया अब मैं अपने रिष्टेदारों के सारी बाते से अच्छे से सुन सकता हूँ डॉक्टर वाह तब तो आपके रिष्टेदार बहुत खुश होंगे बुजूर्ग नहीं मैंने उन्हें अभी तक नहीं बताया है कि मैं सुन सकता हूँ मैं पहले की तरह बैठा रहता हूँ और वे लोग मुझे बहरार समझ कर बात करते रहते हैं अब पिछले एक हफटे से मैं तीन बार अपनी वसियत बदल चुका हूँ बैंक मैनेजर क्लर्क से मिश्रा जी हमारे पुराने ग्राहक है तुमने कल उनसे बत्तमीजी की थी माफी मांगो उनसे क्लर्क हेलो मिश्रा जी हाँ बोल रहा हूँ मैं बैंक से बोल रहा हूँ मिश्रा जी हाँ बोलिए कल मैंने आप से कहा था कि भाड में जाओ मिश्रा जी हाँ तो क्लर्क अब मत जाना